नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए हम समझते हैं कल 1 नवंबर 2023 कैसा बीतने वाला है मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों का। और सबसे पहले हम पंचांग की बात करेंगे और पंचांग में जितने भी अंग हैं उसको आपकी सुविधा के लिए डिस्प्ले में भी दिखाया जा रहा है। देखिए, कल कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि रहेगी और दिन जो रहेगा बुधवार रहने वाला है। छह बज चार बज के छत्तीस मिनट तक सुबह चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में रहेंगे, उसके बाद ये आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। मृगशिरा नक्षत्र का जो स्वामी होता है वो मंगलदेव बनते हैं, जबकि आर्द्रा जो होता है वो राहु का नक्षत्र माना जाता है। कल के दिन अगर योग देखिएगा तो परिघ योग बन रहा है और करण जो है बव करण चार बज के बत्तीस मिनट तक रहेगा और चंद्रमा भी राशि परिवर्तन कर, नक्षत्र परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन करेंगे, मिथुन राशि में ये गोचर करेंगे। तो आइए हम समझते हैं प्रत्येक लगन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। स्टार्ट करते हैं मेष लग्न से। देखिए, आज आपका स्वास्थ्य जो रहेगा बेहतरीन रहेगा। जीवन साथी से कुछ किसी स्पेसिफिक बात को लेकर मनमुटाव की स्थिति हो सकती है और परिवार में हालांकि सुख शांति बनी रहेगी। कार्य क्षेत्र में आपको लाभ की स्थिति जो रहेगी वो मिलेगी। आर्थिक क्षेत्र में भी लाभ आपके लिए अत्यधिक रहेंगे। वाहन चलाते समय आपको सावधानी बरतनी चाहिए। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई के क्षेत्र में थोड़ा कम कल लग सकता है। ओवरऑल पचासी प्रतिशत तक का जो समय है आपके लिए अच्छा है। कल का शुभ अंक छह और शुभ रंग आसमानी आ रहा है, आसमानी आ रहा है। कल के दिन ब्राह्मण को अगर कुछ खाने योग्य वस्तु आप दे दें या किसी भी प्रकार का दान कर दें तो कल का दिन आपके लिए अत्यंत अच्छा बीतेगा। अब हम दूसरे लगन की बात करते हैं, वृषभ लगन। देखिए, आज अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहना चाहिए। व्यापार में लिए गए किसी भी प्रकार के निर्णय जो हैं वो आपके लिए शुभ रहेंगे और आप, आपको अपने काम के प्रति थोड़ा संवेदनशील कल रहना चाहिए। रुके हुए काम पूर्ण होंगे और परिवार में खुशियों का माहौल भी रहेगा। कल आपको आपकी मेहनत का फल भी मिलेगा।
और जो लोग अनजान हैं ऐसे व्यक्ति से आपको कल के दिन ज्यादा फायदा होगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो 75% तक का दिन अच्छा रहेगा। शुभ अंक 9, शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए 5 प्रकार के अनाज को मिलाकर अगर पक्षियों को खिला देते हैं तो कल का दिन काफी अच्छा रहने वाला है। अब हम अगले लग्न की बात करते हैं, मिथुन लग्न वाले जातकों के लिए कल का दिन कैसा बीतेगा। देखिए, अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत कल के दिन रहना चाहिए। परिवार में किसी प्रकार का मनमुटाव चल रहा था तो समाप्त होगा। जीवन साथी के साथ जो संबंध रहेंगे वो अच्छे रहेंगे। आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव कल के दिन लगा रहेगा। विद्यार्थियों को शिक्षा में सफलता भी मिलेगी। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। कार्यों में सफलता भी आपको प्राप्त होंगी। किसी नए काम की शुरुआत अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन 70% तक अच्छा है। कल का शुभ अंक 1 और शुभ रंग हरा बन रहा है। उपाय के लिए भगवान भोलेनाथ को अगर जल अर्पित करते हैं तो दिन उत्तम रहेगा। अगले लग्न की बात करते हैं, कर्क लगन। देखिए, कर्क लगन में स्वास्थ्य जो रहेगा पहले से अच्छा रहेगा और नौकरी में अवसर भी मिलेंगे। समाज में मान पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। हालांकि परिवार में किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। जीवन साथी के साथ यात्रा के योग बनते हैं। किसी भी काम को जल्दीबाजी में बिल्कुल मत कीजिएगा और प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। 79% तक का दिन आपके लिए अच्छा है और कल का शुभ अंक 8, शुभ रंग सफेद बन रहा है। उपाय के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नामक मंत्र का आपको जग, जाप अगर करते हैं तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। अब हम अगले लग्न की बात करते हैं, सिंह लग्न वाले जातकों के लिए कल का दिन कैसा बीतने वाला है। देखिए, कल का दिन आपके लिए भाग दौड़ से भरा रह सकता है। अपने स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहिएगा। खान पान पर विशेष ध्यान दीजिए। गृहस्थ जीवन में कुछ मुश्किलें आ सकती है। धन संग्रह करने में कुछ रुकावटें भी कल के दिन दिख रही हैं। दैनिक रोजगार के क्षेत्र में जितना भी आप प्रयास कर रहे हैं वो सार्थक रहेगा। कार्य क्षेत्र में अति उत्तम परिणाम मिलेंगे। वैवाहिक जीवन जो रहेगा वो मधुर बना रहेगा। कुल मिलाकर कहा जाए तो दिन आपका 72% तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक 7 और शुभ रंग ग्रे बन रहा है। उपाय के लिए माता सरस्वती की आराधना करें, दिन अच्छा बीतेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल का दिन स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने वाला हो सकता है। जीवन साथी के साथ लंबी दूरी की यात्रा का योजना आप बना सकते हैं, जो अच्छा है। पारिवारिक जीवन में मतभेद की स्थिति बनी रहेगी। वित्तीय स्थिति हालांकि कहा जाए अच्छी होते हुए दिखाई दे रही है। नए कार्यों की शुरुआत आप कल के दिन कर सकते हैं। करियर या व्यापार में दूसरों से सहायता प्राप्त होगी। प्रेम संबंध में किसी बात को लेकर अनबन भी हो सकता है, लेकिन विद्यार्थियों के लिए जो दिन रहेगा वो अच्छा रहने वाला है। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन चौहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक छह और शुभ रंग केसरिया बन रहा है। उपाय के लिए शिवलिंग पर सफेद रंग की वस्तुओं का अगर आप दान करते हैं, जल से अभिषेक करते हैं, तो कल का दिन आपके लिए काफी अच्छा होगा। अब हम अगले लग्न की बात करते हैं। तुला लग्न वाले जातकों के लिए कल का दिन कैसा बीतेगा। देखिए, कल का दिन आपके लिए अत्यधिक शुभ रहने वाला है। एक तो स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा और कल आपकी मुलाकात किसी प्रसिद्ध व्यक्ति से भी अकस्मात हो सकती है। परिवार में जो मतभेद चल रहा था उसके भी खत्म होने की संभावना दिख रही है। आर्थिक आर्थिक क्षेत्र जो रहेगा वो अच्छा रहेगा। कार्य व्यवसाय में आपको सफलता मिलेगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा और कहा जाए कुल मिलाकर दिन सतहत्तर प्रतिशत तक आपका अच्छा रहने वाला है। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग नीला बन रहा है। उपाय के लिए बजरंग बाण का अगर कल के दिन पाठ करते हैं तो दिन श्रेष्ठ बनेगा। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य को लेकर आपको सचेत रहना चाहिए। वित्तीय मामलों में सूझबूझ से आपको फैसला करना चाहिए। ब्लाइंडली कोई भी फैसला नहीं करे। वाहन चलाते समय विशेष सावधानी बरतिए। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होते हुए स्पष्ट दिख रहा है। जीवन साथी के साथ कहीं पर घूमना चाहते हैं तो उसके अवसर भी मिलेंगे। परिवार में खुशियों का वातावरण बना रहेगा। विद्यार्थियों को शिक्षा में अधिक मेहनत करने की आवश्यकता कल पड़ेगी। लव रोमांस सामान्य रहने वाला है। कुल मिलाकर 80 प्रतिशत तक का दिन आपका अच्छा रहेगा। शुभ अंक नौ और शुभ रंग पीला बन रहा है। उपाय के लिए शिव मंदिर जाकर अगर शिव जी की आराधना करते हैं दिन अच्छा होगा। धनु लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल का दिन कुछ लोगों के लिए तनावपूर्ण हो सकता है। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए और वैवाहिक जीवन में मुश्किलें आ सकती हैं। जीवन साथी के साथ थोड़ी बहुत बहस भी हो सकती है। परिवार में हालांकि मान पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा, मित्रों या परिवार के साथ यात्रा का योग भी कल के दिन बन रहा है। धन का संग्रह करने में कुछ परेशानियों के बाद सफलता मिलेगी, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत इसके लिए नहीं है। बहत्तर प्रतिशत तक ओवरऑल दिन अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक पाँच और शुभ रंग गुलाबी बन रहा है। उपाय के लिए आदित्य हृदय स्रोत का अगर पाठ करते हैं दिन अच्छा बीतेगा। मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य को लेकर कल के दिन तनाव हो सकता है। जीवन साथी से थोड़ा बहुत मतभेद हो सकता है। गृहस्थ जीवन चुनौतियों से परिपूर्ण रहेगा। माता पिता के साथ धार्मिक यात्रा का योग बन रहा है। व्यवसाय में जल्दीबाजी किसी प्रकार का कोई फैसला ना ले। साझेदारी के काम से आपको लाभ मिलने की पूरी संभावना दिख रही है। आर्थिक स्थिति सामान्य बनी रहेगी। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन पचहत्तर प्रतिशत तक आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक तीन और शुभ रंग भूरा बन रहा है। उपाय के लिए शनि मंदिर जाकर शनिदेव का अगर आप दर्शन करते हैं तो दिन शुभ रहेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। परिवार में कुछ बदलाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आर्थिक लाभ भी स्पष्ट मिल सकता है। पहले की कुछ मुश्किलें कम होगी, समाधान मिलेगा। अधिक खर्च करने से कल के दिन बढ़ना चाहिए और व्यापार में भी कल धन लाभ के योग बन रहे हैं। जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा। बहत्तर प्रतिशत तक का दिन ओवरऑल अच्छा है। कल का शुभ अंक दो और शुभ रंग ग्रे बन रहा है। उपाय के लिए गणेश जी को मीठा फल अगर अर्पित करते हैं तो दिन अच्छा रहेगा। मीन लग्न की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी परेशानियां उत्पन्न हो सकती है, लेकिन परिवार में खुशियां जो रहेंगी वो बनी रहेगी। व्यापार और शिक्षा के कारण यात्रा के योग बनेंगे। प्रेम संबंध बढ़ेगा। पहले की अपेक्षा कहा जाए तो खर्च थोड़ा बढ़ सकता है। व्यय के खर्चों पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए, नहीं तो आपकी आर्थिक स्थिति जो है परेशान आपको कर सकती है। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है। कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन चौहत्तर प्रतिशत तक अच्छा रहने वाला है। कल का शुभ अंक सात और शुभ रंग मैरून बन रहा है। उपाय के लिए दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, कल का दिन आपके लिए अच्छा बीतेगा।
ये था मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों के लिए कल 1 नवंबर 2023 कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। आप अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।